91.2 अनायगयच हेलोदून को टून किया है आपने। मैं हूँ हेमा। नमस्कार। दोस्तों लेकर आगे हूँ आपका अपना पसंदीदा कारिक्रम दिव्यांगता भारते दिश्चिकुम से। इस कारिक्रम में हमने कई पौरानिक कथाओं द्वारा ये बतानी की कोशिश की है कि यदि कोई शक्स अपनी किसी अंग से विहीन हो जाता है तो भी वो सब कुछ कर सकता है जो एक सब अंगों से समर्थ व्यक्ति करता है। क्योंकि जितनी भी महान शक्सियते हुई है उन्होंने अपनी उस कमी पे विजय पाकर एक मिसाल कायम की है। इसलिए वे असाधरन कहला है। साधरन से असाधरन बनने के लिए पूरी तरह से समर्थ होना आवशक नहीं। बस जरूरत है मन का समर्थ होना यानी अपनी भीत्री शक्ति को पहचानना। तो ऐसे ही एक और शक्सियत के बारे में जानने के लिए हमने आमतृत किया है निपवेट के निरीशक प्रॉफिसर नचकेटा राउड जी तो चलिए जानते हैं कि आज वो किस महान शक्सित के बारे में बताने वाले हैं पर उससे पहले सर का बहुत-बहुत स्वागत करना चाहूंगी सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है धन्यवाद सर अभी तक आपने जितनी भी महान शक्सितों के बारे में बताया वो सब समाज के कल्यान के लिए कारे करते रहे हैं यानि कि वो हमारी नजर में हीरो रहे हैं पर कोई तो ऐसा होगा जिसने अपनी कुटिल बुद्धी का इस्तिमाल करके खलनायक का काम किया होगा जिसे हम आज भी खलनायक के तौर पर ही याद करते रहे हैं क्योंकि कुछ शक्सित हैं ऐसी भी होती हैं भले ही वो खलनायक के तौर पर अपनी चाप छोड़ जाते हैं पर या तो हम उन्हें भी करते ही हैं भले ही अच्छे मन से ना किया जाए तो कोई हो तो बताईए जाए हमारे देश के नाम से जो सबसे बड़ी युद्ध हुई महाभारत उस महाभारत युद्ध के होने में जिनका हां था शकुनी वह भी अस्तिवाधित दिव्यांग थे और उनकी कहानी भी रोचक है समय के विस्तार में अगर हम देखें तो या अगर हम किसी एक दूसरे के दृष्टिकोंड से देखें तो ज़रूरी नहीं कि जो काम उन्होंने किया वह गलत हो तो कहानी कुछ ऐसी बोलती है कि गंधार नरेश हुए सुबाला जिनकी पुत्री हुई गंधारी ओ पुत्र हुए शकुने तो एक कहानी यह बोलता है कि हमारे कॉरफ पितामा भिश्म के साथ अपने राज जी कविस्तार करने के लिए गांधार जो की अफगानिस्टान और पाकिस्तान के हिस्से का वो राज ज्य था उसे जीतने के लिए उन्होंने बंधी बना रखा था राजा सुभाला और उनके बेटे बेटियों को और परिजनों को बेटियों को तो नहीं परिजनों को और यात्राएं दी दूसरी कहानी ये बोलती है कि पितामा भिष्व जो की अपने राज्य के लिए सब कुछ दाओं पर लगा देते थे उनकी तराश थी एक योग्या महरानी की योगीराज्य को समाल सके और उस समय की सबसे योग्य महिलाओं में से थी माग नदारी तो प्रस्ताव लेके गए उनके पास की गंधार नरिष्द के पास राजा सुभाला के पास की चलो भई गांधारी से व्याह कर दिया जाए मन नहीं माना होगा राजा सुवाला का नहीं सकुनी का क्योंकि जानते थे कि दृतराश्च इस तरफ हैं फिर भी इतना शक्तिशाली राज्य पूरे भारत वर्ष के उपर जिसका आधिपत्य था मना नहीं कर पाए और मां गांध मेरे लिए धरतराश्च जैसा पती हो तो मुझे मन्जूर है पर अगर मेरा पती देख नहीं पाता तो मैं भी वैसा जीवन यापन करूंगी यह कहके उन्होंने अपनी अँखों को बंद कर लिया था जिसे एक बात तो यह समझ में आती है कि हां अंगों के बाहर भी कोई द विता के लिए उस पतिव्रता के लिए या उसके आंखे जरूरी नहीं हो गई थी जरूरी था कि वो अपने स्वामी के साथ अपने पती के साथ जीवन यापन करें बिल्कुल उसी तरह जैसे कि वो जीवन यापन कर रहे थे तो कहानी आगे ऐसे बढ़ती है कि ससुराल सारे के सारे आई मागा अधरी से ब्याद करने के लिए हस्तिनापुरी आने को यह दिली के आसपास समेढ़ीजे कहा पाकिस्तान अफगानिस्तान से यह आए होगे और विया हुआ धुमधाम से उस समय के रिवास के हिसाब से आप वहो के घरवालों को जब तक भोजन दे रहे हैं तब तक वो वहीं रुखेंगे और जब उन्हें ऐसा लगे कि नहीं उनके आथित्ति में कुछ कमी हो रही है तो वो बोलेंगे और उसके बाद वाफिस चले जाएंगे तो शिष्टाचार को ध्यान में रखते हुए राजा सुवाला उनके बेटे जिनमें की सोव पुत्र थे उनके ऐसे बोला जाता है और साथ में शकुनी ये सारे के सारे फैर गए पितामा भिश्म ने ये परक्रिया कि ये नाराज है इसलिए उन्हें सबक सिखाने के लिए भो बोल के निकल जाएं कि हां भाई अब हम यहां से जाते हैं हमारा आतित्य सही नहीं हो रहा लेकिन वह भी शिष्टाचार में मगनत है भाई ससुराल में क्यों नाम खराब करना इसलिए वह चुपचाप सहते गए और गथा ये कहती है कि धीरे-धीरे भोजन की मात्रा कम होत लोगों पर पता चल गया कि शायद इसमें कुछ चाल चुपा रखे है इन लोगों ने क्योंकि इस भोजन के मात्रा में तो लोग बचेंगे नहीं सौप उत्र तो दिरे-दिरे लोग मरने लगे और शकुनी शकुनी के पिता उनके चाचा इन लोगों ने तैय कि कि जिस तरह से इस कुरुवन्ष ने हमारा आपको मान किया है इसका बदला तो लेना चाहिए और चुकि सबों में शकुनी सबसे बुद्धिमान था इसलिए सब ने ये तैय कि जब तक बोजन मिल पा रहा है तब तक तो हम बाट के खा लेंगे लेकिन जैसे ये कम करते जा रहे हैं हम अपना बोजन इकठा करेंगे और सिर्फ शकुनी को देंगे तो सब ने अपना अपना बोजन इकठा किया और शकुनी को दिया और धिर धिरे वो अपनी रिर्वीयो त्या करते चलें गया एक के बाद, एक शकुनी बचा रहा उसे हर मरने वाला याद दिलाते रहता है कि याद रखना बदला तुम्हे लेना है होते होते सारे गुजर गए, आकरी उनके पिता थे, उनके पिता शुबाला काफी कमजोर हो गाय थे और आखरी दिन होने वाला था सकुनी पास बैठा हुआ था जैसे ही वो पीछे मुड़ा शुबाला ने जोर की एक लात मारी और उनका एक पैर तोड़ा और ये बोला कि ये तुम्ही याद दिलाएगा कि तुम अपने पैर तोड़ा था और उनका पैर तुम्हारी बात सुनेंगे और तुम्हारे साथ रहेंगे तो उनकी रीड की हडियां से शकुनी ने पाशे बनाये थे और साथी साथ अपने इस अपमान का बदला लेने के लिए पहले तो भरुसा जीता और देरे देरे फिर कुर्वण्ष के नाश होने में मामा सकुनी का बहुत बड़ा हात है तो अगर शकुनी मामा के दृष्ट कोंट से देखा जाय तो उन्होंने कुछ गलत हो गया हर कारे के पक्ष और विपक्ष दो पहले होता है वैसे मा गांधारी भी रही दृष्टे दिवियांग तो नहीं थी लेकिन उन्होंने अपने अखुं की आख शकुनी मामा की कहानी बहुत ही रोचक तरीके से बताई और मगर गांधारी की कहानी मैं थोड़ा और विस्तार से जानना चाहूँगी तो मैं चाहूँगी कि हम दूसरे एपिसोड में करें। दोस्तो अभी आप सुन रहे थे शकुनी मामा की कहानी सुना रहे थे निपवेट के निदेशक प्रोफिसर नचिकेता राउची आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए नमस्कार